दोस्तो पेटीय मर्चंट के तरफ से एक बहुत बड़ी नियूज निकल के आ रही है अगर आप पेटीय मर्चंट को यूज करके अपने कस्टमर से पेमेंट रिसीव करते हैं QR कोड के जरीए तो इस वीडियो को आपको देखना चाहिए अगर आप पेटीय मर्चंट को यूज करके पैसा रिसीव करते हैं तो सायद आपको भी कुछ इस तरह का SMS मिला होगा और अगर नहीं मिला है तो यहां मैं आपको बता देना चाहता हूँ 20 अप्रैल 2018 से आप जितने भी पैसे रिसीव करेंगे पेटीय म उन पैसो पर 1.99% कमिशन प्लस GST चार्ज लेगा पहले पेटीय मर्चंट पे कुछ भी चार्ज नहीं लगता था आप जितने भी पैसे रिसीव करते थे वो डिरेक्टली आपके बैंक अकाउंट पे 24 घंटे के अंदर अंदर ट्रांसफर कर दिया जाता था लेकिन अब से अगर मान लीजिए आपने 1000 रुपे रिसीव किया ठीक है तो उन पर PTM 1.99% कमिसन लेगा प्लस GST टैक्स लेगा और उसके बाद जो पैसा बचेगा वो आपके बैंक अकाउंट पे ट्रांसफर होगा ठीक है और ये 20 अप्रेल 2018 से लागू हो जाएगा तो अगर आप PTM मर्चेंट को यूज करते हैं तो आप कमेंट करके बताईए कि क्या आप PTM के इस फैसले से खुस है तो बस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सेर करिए और इसी तरह की genuine informative वीडियो के लिए Quick Solution चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लिजिए Thanks a lot for watching, Bye